नमस्कार, Lyceum ऑफ Political Science से मैं सौरभ पाठक स्वागत करता हूं आप सभी का। आज हम मूल अधिकारों का अध्ययन करेंगे जो कि सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए प्रारंभ करते हैं। भारतीय संविधान के भाग तीन अनुच्छेद 12 से 35 में मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है और मूल अधिकारों को भारतीय संविधान में यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के संविधान से लिया गया है। मूल भारतीय संविधान में सात अधिकार थे। वर्तमान में अनुच्छेद 31 के अंतर्गत आने वाले संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों से बाहर करके विधिक अधिकार बना दिया गया है। अतः इस समय अधिकारों की संख्या छः है। इसमें पहला समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18 तक वर्णित है। वहीं स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 तक वर्णित है। शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23-24 में वर्णित है, तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 तक में वर्णित है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29-30 में वर्णित है। वहीं संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में वर्णित है। ये चीज इसमें भी आप देख सकते हैं, समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से 18, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 23-24, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29-30 और संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32। बात करते हैं जो इकतीसवां जो अनुच्छेद था संपत्ति का अधिकार, इसको एक चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था 1978 में। इसके द्वारा इसको मूल अधिकार से बाहर करके भारतीय संविधान के भाग 12 में अनुच्छेद 300 क के अंतर्गत एक विधिक अर्थात कानूनी अधिकार बना दिया गया है। वहीं छियासीवां संविधान संशोधन जो कि 2002 में हुआ था, इसके अनुसार अनुच्छेद 21 ए जो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार था, उसी के अंतर्गत एक और अधिकार अनुच्छेद जोड़ा गया, अनुच्छेद 21 ए, जिसको कहा गया शिक्षा का अधिकार। नेक्स्ट पॉइंट, अनुच्छेद जो 12 है उसमें राज्य की परिभाषा दी हुई है। चूँकि जो मूल अधिकारों का भाग है उसमें बार बार राज्य शब्द का प्रयोग किया गया है, इसलिए अनुच्छेद 12 में राज्य शब्द का परिभाषा दिया हुआ है। अनुच्छेद 13 में आच्छादन का सिद्धांत वर्णित है, वहीं अनुच्छेद 13(2 में पृथक्करणीयता का सिद्धांत दिया गया है। इन दोनों में अनुच्छेद 13 में यानी कि विधि को परिभाषित किया गया है, यानी भारतीय संविधान के अनुसार विधि क्या है।
अगला जो प्रथम अधिकार है वो है समानता का अधिकार। यह अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक। अनुच्छेद 14 में लिखा हुआ है कानून के समक्ष समानता, यानी सभी व्यक्ति कानून के समक्ष समान होंगे। वहीं अनुच्छेद 15 ये कहता है कि धर्म, नस्ल, जाति, लिंग अथवा जन्म स्थान के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। वहीं अनुच्छेद 16 लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, यानी सरकारी नौकरियों में सभी को समान अवसर दिए जाएंगे। अनुच्छेद 17 कहता है अस्पृश्यता का अंत, यानी किसी के साथ छुआछूत नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 18 है उपाधियों का निषेध, यानी इसमें दो चीज़ें हैं, केवल शिक्षा और सैन्य। शिक्षा और सैन्य के सैन्य को छोड़कर बाकी और किसी प्रकार की उपाधियां नहीं दी जाएंगी। नेक्स्ट पॉइंट, अनुच्छेद 19 जो है उसमें आजकल छह प्रकार की स्वतंत्रता है। इसमें पहला भाषण और अभिव्यक्ति की भावाभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जिसको हम प्रेस की स्वतंत्रता से भी संबंधित समझते हैं क्योंकि उसमें भाषण की स्वतंत्रता सम्मिलित है। इसको हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता भी कहते हैं। उन्नीसवां का जो ख है वो है शांतिपूर्ण और निशस्त्र एकत्र होने की स्वतंत्रता, यानी लोग अगर चाहें तो शांतिपूर्वक और बिना अस्त्र शस्त्र के एक जगह इकट्ठा हो सकते हैं। वहीं अनुच्छेद 19 का ग कहता है कि हमको संघ या समुदाय बनाने की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद नौ का घ, उन्नीस का घ कहता है कि हमें राज्य के किसी भी कोने में अबाध भ्रमण की स्वतंत्रता है, यानी हम किसी भी क्षेत्र में घूम सकते हैं पूरे भारत के अंतर्गत। वहीं अनुच्छेद 19 का च कहता है कि हम अपने जीविका के लिए, अपने जीवन के लिए किसी भी प्रकार का व्यवसाय अपना सकते हैं। अनुच्छेद 20 अपराधों की दोष सिद्ध के विषय में संरक्षण, इसमें यह क्या है कि किसी से भी जबरदस्ती उसके खिलाफ जो है उसको गवाह देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद 21 प्राण एवं शारीरिक स्वतंत्रता का संरक्षण है, यानी किसी को भी विधि द्वारा स्थापित तरीके के अलावा किसी और तरीके से उसको प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से अलग नहीं किया जाएगा। वहीं इसी में अनुच्छेद 21 ए है जो कि है शिक्षा का अधिकार, शिक्षा का अधिकार। अनुच्छेद 22 बंदीकरण और निरोध से संरक्षण है। अगला है शोषण के विरुद्ध अधिकार, अनुच्छेद 23 और 24।
इसमें है अनुच्छेद तेईस, मनुष्यों, स्त्रियों और बच्चों के क्रय विक्रय को घोर अपराध और दंडनीय माना गया है। यानी अगर कोई व्यक्ति स्त्री, बच्चों या पुरुषों को विक्रय करता हुआ पाया जाता है, उसको दंडनीय अपराध माना जाएगा और उसको विधिवत कार्रवाई की जाएगी। इसमें है बेगारी का निषेध अनुच्छेद चौबीस। इसमें यह है कि चौदह वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को कारखानों अथवा खानों में कठोर श्रम के लिए नौकरी में नहीं रखा जाएगा। इसके बाद है अनुच्छेद 25 से 28 तक यह है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। इसमें अनुच्छेद 25 में लिखा हुआ है कि धार्मिक आचरण एवं प्रचार की स्वतंत्रता, इसको अंतःकरण की स्वतंत्रता भी कहते हैं, यानी व्यक्ति कोई भी धर्म अपना सकता है और उसका प्रचार कर सकता है। अगला है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, यानी कोई भी व्यक्ति किसी भी धार्मिक कार्य का प्रबंध कर सकता है, उसमें राज्य उस पर रोक नहीं लगाएगा। अगला किसी धर्म विशेष की अवधि के लिए कर संदाय के बारे में स्वतंत्रता, व्यक्ति को अगर वो धार्मिक संस्था में दान कर रहा है तो उससे उसको कर से छूट दिया जाएगा। ये है वर्णित अनुच्छेद 27 में। इसके अलावा कुछ शिक्षा संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने की स्वतंत्रता। इसमें यह है कि अगर जो है सरकारी विद्यालय है तो उसमें किसी एक विशेष धर्म की शिक्षा नहीं दी जाएगी और अगर कोई धार्मिक शिक्षा दी जा रही है तो बच्चा उसमें उपस्थित या अनुपस्थित होने के लिए स्वतंत्र है, उसको बाध्य नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद उनतीस तीस यह है शिक्षा और संस्कृति संबंधी अधिकार। अनुच्छेद उनतीस अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण है और वहीं अनुच्छेद तीस अल्पसंख्यकों को अपनी शिक्षण संस्थाओं की स्थापना एवं उनके प्रशासन का अधिकार है। बात करते हैं अनुच्छेद बत्तीस की। अनुच्छेद बत्तीस बहुत ही इम्पॉर्टेंट अनुच्छेद है और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो कि संविधान के जनक कहे जाते हैं, उन्होंने इसे संविधान का हृदय और आत्मा कहा। इसमें छह प्रकार के लेख जारी किए जाते हैं, जिसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा है। अनुच्छेद बत्तीस को संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो है अनुच्छेद है। हर परीक्षाओं में लगभग इससे कुछ न कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसमें जो पहला है लेख अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत ये जारी करता है सुप्रीम कोर्ट और अनुच्छेद 226 के अंतर्गत ये जारी करता है हाई कोर्ट। बंदी प्रत्यक्षीकरण जो लोग है इसका मतलब होता है हेबियस कॉर्पस इंग्लिश में कहते हैं और इसका कहते हैं सशरीर उपस्थिति। अगर कोई व्यक्ति मतलब कोई अधिकारी किसी व्यक्ति को बंदी बनाता है तो न्यायालय यह आदेश दे सकता है कि उस बंदी बनाए गए व्यक्ति को हमारे सामने उपस्थित करो। और यह देखेगा वह कि क्या उसे उचित आधार पर बंदी बनाया गया है अथवा झूठ में उसे बंदी बना लिया गया है। तो अगर उसे झूठ में बंदी बनाया गया है तो वह जो न्यायालय है यह आदेश जारी कर सकता है कि उसे तुरंत मुक्त कर दिया जाए। अगला है परमादेश। परमादेश का मतलब होता है हम आदेश देते हैं या हम आज्ञा देते हैं। इसमें यह है कि अगर कोई अधिकारी या विभाग अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता है तो न्यायालय यह आज्ञा दे सकता है उसको कि आप अपने कार्यों का पालन कीजिए। प्रतिषेध, अगला जो लेख है वो है प्रतिषेध। प्रतिषेध का मतलब होता है रोकना या मना करना। यह उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा अपने अधीनस्थ न्यायालय को जारी किया जाता है और अगर कोई मुकदमा ऐसा होता है जो अधीनस्थ न्यायालयों के अधिकार क्षेत्र के बाहर होता है तो उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय यह लेख जारी करके कहते हैं कि यह जो मुकदमा है वह आपके अधिकार क्षेत्र के बाहर का मामला है, इसलिए आप इसे यहीं पर रोक दें। अगला है उत्प्रेषण लेख। उत्प्रेषण का मतलब है सूचित करना, पूर्णतया सूचित करना या ऊपर भेजना। इसमें उच्च न्यायालय, उच्चतम या जो उच्च न्यायालय है ये अपने से अधीनस्थ न्यायालयों को जो है ये जारी करते हैं लेख और इसमें ये कहते हैं कि आप अगर अपने न्यायालय के क्षेत्राधिकार के बाहर कार्य कर रहे हैं तो आप उस मुकदमे के संबंध में हमारे पास सूचनाएँ प्रेषित करें। अगला है अधिकार परीक्षा। इसका मतलब होता है किस अधिकार से। अगर कोई व्यक्ति सार्वजनिक पद पर बिना किसी अधिकार के बैठ जाता है, अर्थात ऐसे पद पर बैठता है जिस पे कार्य करने का उसको अधिकार नहीं है, तो न्यायालय यह लेख जारी करके उसको आदेश देता है कि यह पद आप खाली कर दीजिए। और जो अधिकार परीक्षा लेख होता है उसके अंतर्गत उससे यह पूछा जाता है कि आप इस पद पर किस प्रकार से, किस अधिकार से कार्य कर रहे हैं, और अगर इस प्रश्न का उचित उत्तर वह व्यक्ति, वह अधिकारी नहीं दे पाता है तो न्यायालय उसको तत्काल ही उसके पद से हटा देता है। बात करते हैं मौलिक अधिकार की विशेषताओं की। तो मौलिक अधिकार एक विस्तृत अधिकार पत्र है। ये मौलिक अधिकार अनुच्छेद 12 से लेके 35 तक वर्णित है और इतना बड़ा जो मूल अधिकार है, इतने ज़्यादा अनुच्छेद विश्व के और किसी देश के संविधान में नहीं है। इस, इसके बाद क्या है, संविधान द्वारा दिए गए अधिकारों के अतिरिक्त नागरिकों का कोई अधिकार नहीं है। यानी जितने भी अधिकार हैं वह संविधान में वर्णित किए गए हैं, इसके अलावा नागरिक और किसी अधिकारों का डिमांड नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा क्या, सभी नागरिकों को समान अधिकार, हमने पढ़ा है विधि के समक्ष समानता जो अनुच्छेद 14 के अंतर्गत वर्णित है, यानी सभी नागरिक कानून के सामने एक समान होंगे, सबको जो अधिकार मिले हुए हैं मौलिक अधिकार वो बिल्कुल एक समान है।
अगला है अधिकार नकारात्मक अधिकार, यानी जो अधिकार हैं वो नकारात्मक हैं, क्योंकि ये नकारात्मक अधिकार इस अर्थ में है कि यह हमें राज्य के द्वारा किए गए आतंक से सुरक्षा प्रदान करते हैं, इसलिए जो अधिकार हैं वो राज्य की शक्तियों पर रोक लगाते हैं, अतः जो अधिकार हैं वो नकारात्मक हैं। अगला अधिकार संघ राज्यों तथा अन्य सरकारी संस्थाओं पर समान रूप से लागू है। इसमें यह कहा गया कि चूँकि भारत में कानून के समक्ष समानता की बात की गई है, इसलिए जो मूल अधिकार हैं वो सबके लिए एक समान रूप से लागू हैं। अगला है अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं। जब हम आपातकालीन प्रावधान पढ़ेंगे, राष्ट्रपति की शक्तियां पढ़ेंगे, तो हम ये पढ़ेंगे कि अनुच्छेद तीन सौ बावन या तीन सौ छप्पन या तीन सौ साठ के अंतर्गत जो मूल अधिकार हैं उस पर रोक भी लगाई जा सकती है, उसको निलंबित किया जा सकता है। इसके अलावा अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकार, जैसा हमने पढ़ा है अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30 के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को विशेष अधिकार प्रदान किए गए हैं। अगला है मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए विशेष संवैधानिक व्यवस्था, जैसा कि हमने पढ़ा है कि अनुच्छेद 32 के अनुसार मूल अधिकारों के को बचाने के लिए, मूल अधिकारों को संरक्षण करने के लिए जो सुप्रीम कोर्ट है वह लेख जारी करता है और पांचों लेखों को हमने पढ़ा। इसके अलावा अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय भी मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए लेख जारी करता है। तो मूल अधिकारों से संबंधित जो भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें थे इस वीडियो में हमने पूरा करने का प्रयास किया। उम्मीद है कि आपको अपेक्षित जानकारी मिली होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।